शामनगर थाना पुलिस ने सफाई करमचारी की बेटी की शादी में भरा मायरा रादानी के शामनगर थाना पुलिस टीम ने सामाजिक सरुकार निभाते हुए सोमवार को फुलेरा रोज पर थाने फरीशन में सफाई करमचारी का नराम निवासी बदरवास की बेटी कोमल की शादी में पहुँच कर 24,000 रुपे की नगदी समेत अन्य सामानों से बायरा भरा इस मौके पर थाना अधिकारी संतरा मिना सब इंस्पेक्टर मनीराम समेश सहित समस्त थाना स्टाफ बदरवास स्थिस सपाई कर्मी जितिंद्र की घर पहुँचे और उसकी बेटी कोमल की शादी में 24,000 रुपे की नगदी समेत अन्य सामान मायरा की रूप में भीट किये जहां एक बार गी इतने पुलिस कर्मी को देख लोग भी चौक गए वहीं जब मांगली कारिकरम में कानाराम की पती ने थाना प्रबारी संतरा मिना सहित सभी पुलिस कर्मियों के तिलक और आर्थी कर स्वागत गिया इसी एवज में पुलिस कर्मियों यहने भात में रका म और अन्य उफार दिये द्रश्य देख कर वहां मौझुद लोग चकित रहे गए पुलिस के सामाजिक सरुकार को देख कानाराम और उनका परिवार भावुक हो गया थाना अधिकारी संत्रा मिना ने बता कि कानाराम नाम को विक्ति पिछले लंबे अर्से से शामनगर थाना पुलिस में साफ सफाई का काम करता आ रहा है सुमवार को थाना इलाके में इस्तिज बदरवास में रहने वाले कानाराम की बेटी को मल की शादी थी जिसमें कानाराम ने भी शामनगर थाने के पूर्ड स्टाफ को न्योता दिया जिस पर थाना प्रभारी संत्राम मीना ने स्टाफ के साथ बातशीत कर सफाई कर्मी कानराम की आर्थिक मदद का प्रस्ताव रखा इसमें तैह हुआ कि कानराम की बेटी को अपनी बेटी मान कर पोलिस थाने के स्टाफ की तरफ से भात बरावे जाए इसके बाद थाने के स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ की नगदी सहे अन्य समानी खटा किया जिसके बाद थाना रदिगारी समय थाने का स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ और स्टाफ से बात लेकर सफाई कर्मी कानराम के घर पहुचे ब्यूरे रिपोर्ट नियूरला रादिस्थान जैपो